एक बंगाली लड़की जो भोजपुरी फिल्मों में आती है और गाती है लहरिया लूटा ए राजा जी, और फिर भोजपुरी फिल्मों के फैंस उसके इतने दीवाने हो जाते हैं, जब भी इस गाने का जिक्र आता है और यह गाना कहीं बजते सुनाई देता है तो तुरंत उस हीरोइन का चेहरा याद आता है। एक बंगाली लड़की जो भोजपुरी फिल्मों में अपनी बोल्ड और हॉट सीन के लिए जानी गई, फिल्मों में आने से पहले अपने से दोगुने उम्र के अधेड़ व्यक्ति के साथ लिव इन रिलेशनशिप में रही। उसका जादू पावर स्टार पवन सिंह पर ऐसा चल गया कि उसके बिना पवन सिंह कहीं जाते नहीं थे। खुले मंच से पवन सिंह गरज कर कहते थे कि ई जोड़ी के कोनो जोड़ा ना बा। और जब उस हीरोइन ने भोजपुरी की एक डैशिंग नौजवान से शादी की तो वो शादी पूरे भारत में हेडलाइन बन गया। कुल मिलाकर अपने जीवन को फिल्म के स्टोरी की तरह जीने वाली उस अभिनेत्री ने भले आज भोजपुरी फिल्मों से नाता तोड़ लिया हो, लेकिन आज भी फैंस उस खूबसूरत अभिनेत्री को भूल नहीं पाए हैं और उसकी गवाही देती है उसकी सोशल मीडिया पोस्ट, जिसके इंतजार में फैंस आज भी नजरें बिछाए रहते हैं, कमेंट बॉक्स में दिलों की बाढ़ लगा देते हैं। उस अभिनेत्री का आज जन्मदिन है। जी हाँ, वो सुपर हॉट अभिनेत्री monalisa हैं और आज monalisa का 40वां जन्मदिन मना रही हैं। monalisa के बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे, उससे पहले नमस्कार, Jhamajham Bhojpuri देख रहे हैं आप और मैं हूं सन्नी मिश्रा। कैमरे के पीछे हमारे साथी विशाल खड़े हैं। 15 साल की उम्र में 120 रुपए प्रतिदिन के पगार पर होटल में रिसेप्शनिस्ट का जॉब करने वाली monalisa का सपना हीरोइन बनने का था, लेकिन पिता और परिवार को उनकी ये चाहत बिल्कुल पसंद नहीं थी। वहां से आगे निकलकर monalisa बी ग्रेड फिल्मों में काम करती हैं। उनका अपने से दोगुने उम्र के आदमी के साथ अफेयर होता है। उस आदमी के साथ वो कई वर्षों तक लिव इन रिलेशनशिप में रहती हैं। दोनों की कई तस्वीरें सोशल मीडिया पे वायरल हो जाती है और खूब हंगामा मचता है। और वहां से भोजपुरी फिल्मों में 100 से ज़्यादा फिल्मों करने वाली, अपनी अदाओं और डांस से लोगों के दिलों पर राज करने वाली एक्ट्रेस monalisa, जिनका असली नाम अंतरा विश्वास है, आज monalisa 40वां जन्मदिन मना रही हैं। वो अपने जन्मदिन पर monalisa अपने पति vikrant singh के साथ होटल रूम में केक काटती नजर आई। रेड ड्रेस में बेहद हॉट अंदाज में monalisa ने केक काटने के साथ अपने पति को किस करने का एक रील अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर शेयर किया, जो खूब वायरल हो रहा है और फैंस उनको बधाई दे रहे हैं। इसके अलावा monalisa ने ब्लैक टॉप और ग्रीन स्कर्ट में फोटो शेयर किया था, जिसमें वो किसी जंगल या किसी टूरिस्ट प्लेस पर नजर आ रही थी। monalisa का यह कातिलाना लुक लोगों को बहुत पसंद आया और 40 की उम्र में monalisa की फिटनेस इतनी कमाल की है कि वो नई-नई हीरोइनों को भी अपने सामने फेल कर देती है। monalisa और उनके पति vikrant singh दोनों फिटनेस फ्रीक हैं, अपने फिटनेस को लेकर कड़ी मेहनत करते हैं। अगर बात करें monalisa के शुरुआती जीवन की, तो monalisa बचपन से ही पढ़ाई के साथ डांस और अभिनय में काफ़ी व्यस्त रहती थी, लेकिन monalisa के परिजनों और पड़ोसियों को यह बात बिल्कुल पसंद नहीं थी। अंतरा फिल्म जगत में अपना भविष्य संवारे, उनके पिता को यह बिल्कुल पसंद नहीं थी, लेकिन इरादों की पक्की monalisa ने फिल्म जगत में अपनी अलग पहचान बनाकर ही दम लिया और उन्हें पहला फिल्म मिला हिंदी का जयते, जो उन्नीस सौ संतानवे में उन्हें मिला। monalisa ने हिंदी फिल्म में करियर की शुरुआत तो कर ली, लेकिन उन्हें शोहरत नहीं मिल पा रही थी, ना ही बॉलीवुड में कोई बड़ा रोल मिल पा रहा था जिससे लोग उन्हें याद कर सके, जिसकी तलाश में monalisa दर बदर भटक रही थी। इसी बीच उन्हें भोजपुरी फिल्म कहाँ जइबा राजा नजरिया लड़ाई के मिली। इस फिल्म में monalisa के अपोजिट भोजपुरी के एक्शन स्टार निरहुआ थे। निरहुआ और monalisa की जोड़ी काफ़ी हिट रही, फिल्म सुपर हिट हुई और monalisa का डेब्यू सफल हो गया। इस फिल्म ने उनको खूब शोहरत दी। monalisa भोजपुरी सिनेमा के मशहूर अभिनेत्री में शुमार हो गईं। इसके बाद monalisa ने भोजपुरी इंडस्ट्री के सभी सुपरस्टार जैसे मनोज तिवारी, रवि किशन, पवन सिंह जैसे अभिनेताओं के साथ फिल्में कर अपनी एक अलग पहचान बनाई। monalisa ने सबसे ज़्यादा फिल्में पवन सिंह और दिनेश लाल यादव निरहुआ के साथ की है। monalisa के पर्सनल लाइफ को देखें तो monalisa के प्यार और शादी के किस्से खूब फेमस हैं। उनकी पर्सनल लाइफ स्टोरी भी किसी फिल्म के कहानी से कम नहीं है। पहले monalisa एक मदन नाम के शख्स के साथ, जिनके साथ उनकी कई फोटोज वायरल हुई, उनके साथ वो रिलेशनशिप में रही। वो आदमी उनसे उम्र में काफ़ी बड़ा था और उसी ने भोजपुरी फिल्म में पहचान बनाने में उनकी मदद की थी। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो उसके साथ वो छः साल तक रिलेशनशिप में रही थी। मदन पहले से शादीशुदा शख्स थे और इसके बाद भोजपुरी में जब वो एस्टेब्लिश हो गई तो monalisa का नाम भोजपुरी फिल्मों के superstar power star Pawan Singh के साथ जुड़ा। पवन सिंह खुलेआम स्टेज से चिल्ला कर कहते थे कि monalisa के साथ उनकी जोड़ी का भोजपुरी में कोई जोड़ा नहीं है। पवन भी शादीशुदा इंसान थे। फिर monalisa भोजपुरी एक्टर विक्रम सिंह राजपूत के साथ करीबी हुई और monalisa ने 10 साल लिव इन रिलेशन में रहने के बाद विक्रम के साथ बिग बॉस के दसवें सीजन में जब गई तो बिग बॉस के सेट पर ही दोनों ने शादी कर लिया। इस शादी की भी खूब चर्चा हुई, लोगों ने इसे अनोखी शादी बताया। कुछ ने कहा सिर्फ ये पब्लिसिटी स्टंट है, घर से बाहर निकलते ही दोनों का रिश्ता समाप्त हो जाएगा और जो प्यार का भूत है वो उतर जाएगा। लेकिन घर से बाहर भी monalisa का रिश्ता कायम रहा और छः वर्षों से भी ज़्यादा समय हो गया। monalisa आज विक्रम के साथ खूब खुश हैं। monalisa को सोशल मीडिया पर फैंस के साथ जुड़े रहना भी बहुत पसंद है। अपने फैंस को एंटरटेन करने के लिए monalisa हमेशा अलग अलग तरह की एक्टिविटी करते रहती है। इसके अलावा monalisa कपड़ों के कलेक्शन से भी उनको बेहद लगाव है, इसलिए समय समय पर अपने फॉलोअर्स को वो ड्रेसिंग सेंस की भी जानकारी देती रहती हैं। monalisa के इंस्टाग्राम की बात करें तो वहाँ पाँच मिलियन से भी अधिक फॉलोअर हैं, फेसबुक पर ढाई मिलियन से भी अधिक फॉलोअर है। बाकी monalisa को हमारे तरफ से भी जन्मदिन की बधाई रहेगी। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Jhamajham Bhojpuri देख रहे थे आप। भोजपुरी इंडस्ट्री से जुड़ी अन्य खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।